शिक्षार्थी जीवन की सभी महत्वपूर्ण खबरों में आप सभी का स्वागत है। तो आज की खबर यह है कि जेई मेंस की तरह साल में दो बार हो सकती है सीयूटी। नौवें और दसवीं के छात्रों को रटने के बजाय समझकर पढ़ाने पर दिया जाएगा जोर। सत्रह शहरों में छियासी केंद्रों पर एसएससी के परीक्षा को लेकर बड़ी अपडेट है। स्नातक अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ सात जून से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पूरी फुल डिटेल्स में बात करते हैं कि आपके हित में, आपके जानकारी के लिए कितनी खबरें हैं। तो नमस्कार, मेरा नाम है भीमा चित्रा और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा channel Bheema Chitra YouTube channel. तो वीडियो को शुरू करते हैं और फाइनली जितनी भी इंफॉर्मेशन है आपको प्रोवाइड करते हैं। तो ये रही पहली खबर आपके स्क्रीन पर। नौवीं और दसवीं के छात्रों को रटने के बजाय समझकर देने होंगे उत्तर, यानी कि बारहवीं की योग्यता आधारित प्रश्नों की संख्या तीस फीसदी होगी। और ये अमर उजाला ब्यूरो की रिपोर्ट है नई दिल्ली से कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड की संबंध स्कूल जो उससे संबंधित हैं, नौवीं एवं दसवीं के छात्रों को अब रटने के बजाय समझ कर उत्तर देने होंगे। इन कक्षाओं के लिए बोर्ड की योग्यता आधारित प्रश्नों की संख्या बढ़ा दी गई है और अब ऐसे प्रश्न होंगे जिसमें 40 फीसदी प्रश्न पूछे जाएंगे और इनमें से घटना आधारित प्रश्न भी होंगे, जबकि ग्यारहवीं और बारहवीं में योग्यता आधारित प्रश्नों की संख्या तीस फीसदी रहेगी। यानी कि ये बहुत बड़ी चीज़ है। जैसे कहने का मतलब जो आप कंपटीशन यानी कि सरकारी नौकरियों के लिए एग्ज़ाम देते हैं, जिसमें आपके competition level GK, GS, current affairs वगैरह जो भी आपके पूछे जाते हैं, वो पैटर्न आपके बोर्ड में यानी कि दसवीं और बारहवीं के परीक्षा एग्ज़ाम में भी शामिल होने जा रही है। तो हालांकि ये खबर आपके लिए कितनी अच्छी है कितनी बुरी है, कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया अपनी राय ज़रूर दें। नेक्स्ट खबर की तरफ बढ़ें तो नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन में, सत्र में देरी नहीं घबराएं छात्र, सीबीएसई ने घटाया पाठ्यक्रम। यानी कि आपको नई चीज़ें ऐड तो किया है बट आपके पाठ्यक्रम को भी कम किया है, ऐसा सीबीएसई का कहना है कि बिल्कुल आप लोग घबराएं नहीं, आपके पाठ्यक्रम को घटाया गया है। पूरी डिटेल्स के लिए स्क्रीनशॉट लें और पूरी आराम से अपने हिसाब से इस वीडियो को पढ़ते रहें या फिर स्क्रीनशॉट लेके खबर की जानकारी लेते रहें। नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर, सत्रह शहरों के छियासी केंद्रों पर एसएससी की परीक्षा आज से शुरू होंगी, जिसमें 10 जून के तीन शिफ्ट में कराई जाएगी परीक्षा। इसमें शामिल जो होने वाले यूपी बिहार के हैं ग्यारह लाख बयालीस हज़ार दो सौ पंद्रह अभ्यर्थी, यानी कि समझ सकते हैं पूरे देश लेवल की परीक्षा है और उस पूरे देश में अकेले ही यूपी और बिहार के साढ़े ग्यारह लाख अभ्यर्थी, आप समझ सकते हैं कितनी बेरोजगारी है। कहाँ कितने अभ्यर्थी परीक्षा देंगे, पटना में ढाई लाख, वाराणसी में डेढ़ लाख और प्रयागराज में एक लाख बीस हज़ार, लखनऊ में सवा लाख। तो इस प्रकार आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर पूरी डिटेल्स में आप देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ। नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर, ईमेल आईडी बनाने में छूटा पसीना, जिले में अब तक महज ग्यारह पॉइंट परसेंट यानी कि 11.4 परसेंट I ही परिषद के पोर्टल पर अपलोड किए जा चुके और यूपी बोर्ड के सभी कॉलेजों के शिक्षकों और विद्यार्थियों की बननी है ईमेल आईडी। ईमेल आईडी बनने से शासन का निर्देश आया है और यूपी बोर्ड की सभी कॉलेजों, शिक्षकों एवं विद्यार्थियों की ईमेल आईडी बनानी है, लेकिन आंकड़े बता रहे हैं कि जिम्मेदार शासन की मंशा पर पानी फेरने में लगे हैं। ज़िले में अब तक महज ग्यारह दशमलव चार फीसदी शिक्षकों और जो विद्यार्थी हैं इनको ही ईमेल आईडी परिषद की वेबसाइट पर अपलोड की गई है। तो ये जानकारी है, आपको जानकारी कैसी लगी ये भी बताएँ। और यहाँ पर बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। सीबीआई जांच पूरी होने तक ना हो अस्थायीकरण, यानी कि एसपी यानी कि एसपीएस भर्ती 2010 के मामले में प्रतियोगी जो प्रतियोगी हैं उनके लिए शासन की मंशा पर उठाए गए सवाल और चयनित के अस्थायीकरण की प्रक्रिया रोकने की की गई मांग। तो प्रयागराज की रिपोर्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी बायोडाटा जो लिखी गई है कि चयनित के अस्थायीकरण की प्रक्रिया रोकने की मांग हो रही है। हालांकि बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर मित्रों। विद्यापीठ की परीक्षा में पहले ही दिन 12,000 छात्र रहे गैर हाजिर। वाराणसी समेत पाँच जिलों में सोमवार से शुरू हुई स्नातक की परीक्षा और ये अमर उजाला ब्यूरो की रिपोर्ट है। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ की स्नातक की परीक्षाएं 22 नकलची पकड़े गए, यानी कि आप समझ सकते हैं जो आपकी सरकारी एग्ज़ाम की परीक्षाएं होती वहाँ तो नकल होती ही है, साथ में आपका ग्रेजुएशन हुआ, इंटरमीडिएट हुआ, हाई स्कूल हुआ, कोई भी एग्ज़ाम हुआ, सभी एग्ज़ाम में ज़बरदस्त नकल होता है और हर जगह नकलची पकड़े जाते हैं। इसमें किसकी लापरवाही है ये आपको बताना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ। आपके स्क्रीन पर स्नातक के अंतिम वर्ष की परीक्षाएं सात जून से होंगी, शिक्षक सैन्य कर्मी भी करेंगे शोध। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एमए हिंदी प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा है वो 25 से शुरू होंगी। हालांकि ये आपकी खबर जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय की है। रही बात आपके अवध यूनिवर्सिटी की तो उसकी अलग अपडेट है, उसको मित्र आप राम मनोहर लोहिया की वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर। जेईई मेंस की तरह जो है सा, साल में दो बार होगा हो सकता है सीयूटी, यानी कि नई दिल्ली की रिपोर्ट है। विश्वविद्यालय में दाखिले के लिए पहली बार आयोजित की गई है परीक्षा कॉमन सीयूटी। अब साल में दो बार होंगी और इसमें छात्रों को विश्वविद्यालयों को दाखिले के लिए दो बार मौका मिलेगा। UGC chairman doctor M Jagdish Kumar ने सोमवार को ये संकेत दिया कि साथ में बताया कि इसे अगले साल से ही लागू कर दिया जाएगा। तो ये एक अच्छी बात होगी बच्चों के हित में। चलिए देखते हैं अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। हालांकि ये खबर हो चुकी है, विवादित भर्ती से चयनित एसपीएस के अस्थायीकरण का विरोध हुआ, हालांकि ये भी खबर हो चुकी है। इस वीडियो की आखिरी और अंतिम खबर आपके स्क्रीन पर। चौवालीस पदों पर सीसीआई में भर्ती कर सकते हैं, यानी कि इंजीनियर, ऑफिसर, चार्टर्ड अकाउंट व अन्य रिक्त पद हैं, जिसमें आपकी ये ऑफिशियली वेबसाइट है। सौ रुपये का शुल्क है। इकतीस मई 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं।
नेक्स्ट खबर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्पेशलिस्ट कैडर ऑफिसर के पद हैं और यहाँ पर यह आपकी ऑफिशियली वेबसाइट जो कि है देख सकते हैं, सात सौ पचास रुपये शुल्क है और 12 जून 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं। आर आई I am S के आवेदन के लिए 230 पद हैं। इसका अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो यह आपकी ऑफिशियली वेबसाइट है जिसमें छः सौ रुपये के शुल्क हैं और आप 19 जून तक आवेदन कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। डेली अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमसे जुड़ने के लिए BHEEMA CHITRA टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ें। वहां पर आपको डेली की अपडेट जो महत्वपूर्ण होती हैं, तो आपकी पेपर की कटिंग या फिर पीडीएफ आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। तो BHEEMA CHITRA टेलीग्राम चैनल पर जुड़ के आप खबरों से रूबरू हो सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल के वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।